So hey what's up guys, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइज आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Haryana Board Class 11th में एडमिशन कैसे होगा, how to start class 11th, best books कौन सी रहेंगी, गवर्नमेंट स्कूल या प्राइवेट स्कूल कौन सा चूज़ करें, साथ ही साथ और भी बहुत सारी बातें हैं जिनके ऊपर हम डिस्कस करने वाले हैं। और यहाँ पर एक भाई का मेरे पास कमेंट भी आया था कि भाई अब हम टेंथ की पढ़ाई करें या इलेवेंथ की पढ़ाई करें, हमें थोड़ा मोटिवेट कीजिए। तो यार सब कुछ होगा आज की वीडियो में। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं वीडियो के अंदर। उससे पहले अपने जूते चप्पल बाहर निकाल लीजिए। सो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहला सवाल आता है कि क्लास 11th के एडमिशन है वो कब स्टार्ट होंगे। तो यार इसके ऊपर मैं अगर आपको सच बताऊं तो अभी तक कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आई है, यानी कि भाई किसी को नहीं पता, ना टीचर्स को ना कोई एजुकेशन डिपार्टमेंट का अधिकारी इसके ऊपर कुछ कहना चाहता है। सब बस बात को यहाँ पर टाल रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही मैंने यहाँ पर हरियाणा के जो शिक्षा मंत्री साहब हैं श्री कंवरपाल गुर्जर जी, उनकी एक वीडियो देखी थी। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता लेकिन कॉपीराइट रीजंस की वजह से नहीं दिखा सकता। आप टेलीग्राम ग्रुप पे बोलेंगे तो मैं वो वीडियो डाल दूँगा। उसमें यहाँ पर कहा जा रहा था, शिक्षा मंत्री सर कह रहे थे कि भाई हम जो ऑनलाइन एडमिशन्स हैं वो मई में करवा लेंगे और जो बच गई उनकी बाद में देखी जाएगी, यानी कि जून वगैरह में जब आपके स्कूल खुलेंगे तब। तो यानी कि यहाँ से ये तो ज़रूर होता है क्लियर कि भाई आपके जो यहाँ पर एडमिशन्स हैं वो जून तक चलेंगे, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और यार मैं आपको एक बात बता भी देता हूँ भाई, एडमिशन की टेंशन तुम लो भी मत, ठीक है। एडमिशन तुम्हारे ज़रूर हो जाएंगे और सबके एडमिशन होंगे, ये नहीं है कि भाई कोई रह जाएगा, ठीक है। एडमिशन बहुत लेट तक चलते हैं, ठीक है। कोई स्कूल ऐसा है जो ये चाहेगा कि भाई कोई एडमिशन ना करे, हमारे स्कूल में एडमिशन ना लें स्टूडेंट्स, कोई ऐसा स्कूल नहीं है, ठीक है। सब चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे आएँ, तो आपके एडमिशन आराम से हो जाएंगे। आपका मेन फोकस होना चाहिए पढ़ने पे, ठीक है। तो एडमिशन के बारे में यहाँ पर सक्षम हरियाणा के ऊपर में भी ऑनलाइन एग्जाम ये एडमिशन हैं वो चल भी रहे हैं शायद। यहाँ पर देखिए स्तर 2021-22 को एम आई एस पोर्टल पर लॉन्च किया गया है। आप अपने स्कूल के बच्चों को अगली कक्षा में बदल सकते हैं। स्कूल डिफेक्शन विकल्प में जाने और सेक्शन बनाने के बाद आप सभी बच्चों को सेक्शन और विषय आवंटित कर सकते हैं। कोई भी व्यक्ति नए प्रवेश और पुनः प्रवेश कर सकता है, यानी कि नए एडमिशन वगैरह। तो ये टीचर्स को यहाँ पर भेजी गई हैं कुछ गाइडलाइंस, ठीक है, कि भाई अगर कोई बच्चा ऑनलाइन एडमिशन करवाना चाहे तो उसका आप ऐसे कर सकते हैं। लेकिन भाई आपको इन चक्करों में पड़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अभी ऑफिशियल अपडेट नहीं आई है, ये तो एक यहाँ पर टीचर्स को गाइडलाइंस भेजी गई हैं। तो आपको भाई एडमिशन जून में हो सकते हैं ऑफलाइन, ठीक है। अभी ऑनलाइन है लेकिन वो भी इतना कोई यहाँ पर क्लियर नहीं बता रहा कोई भी, ठीक है। मैंने यहाँ पर बहुत जानने की कोशिश की लेकिन किसी को अभी नहीं पता है कि भाई इलेवेंथ के एडमिशन है वो ऑफलाइन कब होंगे। तो जहाँ तक अपडेट है वो जून में ही होंगे, ठीक है, जून से पहले नहीं होंगे। मई में हो सकते हैं लेकिन वो ऑफलाइन नहीं ऑनलाइन होंगे, ठीक है, क्योंकि स्कूल तो इकतीस मई तक बंद है। सो गाइज ओवरऑल मैं यही कहूँगा कि भाई आप इलेवेंथ के एडमिशन की टेंशन लो ही मत, एडमिशन सबके होंगे, कोई ऐसा नहीं रहेगा जिसका एडमिशन नहीं होगा, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर फोकस करो पढ़ाई के ऊपर। तो यार अब बात करते हैं बुक्स की। अब एक भाई का कमेंट आया कि भाई मैं कौन सी बुक्स लूँ क्लास 11th के लिए। तो यार देखो बुक्स हैं वो आप भाई एन सी ई आर टी के ले लीजिए अभी फ़िलहाल, एनसीईआरटी से बेस्ट बुक्स कोई नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप एनसीईआरटी के अलावा कोई बुक मत लीजिए, लेकिन अभी मत लीजिए, क्योंकि अभी भाई कोई कुछ कंफर्म नहीं है कि आप किस स्कूल में जाएंगे, क्या करेंगे। हाँ, अगर आपने कंफर्म कर लिया है कि मैं इस स्कूल में जाऊँगा, वहाँ ये बुक्स चलती हैं, तो आप ले सकते हो। लेकिन आप अभी बुक्स लेके आ गए, बाद में आप किसी स्कूल में गए, वहाँ पर क्या पता वो बुक्स ना चलती हों। रेफरेंस बुक्स की बात कर रहा हूँ, जैसे कि प्रदीप पब्लिकेशंस की आती हैं, मॉडर्न की आती हैं, और भी आती हैं। तो मान लो आप प्रदीप की ले आए, लेकिन जहाँ एडमिशन लिया वहाँ चलती मॉडर्न पब्लिकेशन है, तो आपकी बुक्स हैं वो वेस्ट चली जाएंगी, ठीक है। तो आपको ऐसा नहीं करना है। अभी आप सिर्फ एनसीईआरटी की बुक्स लीजिए, एनसीईआरटी की बुक्स द बेस्ट बुक्स हैं, उनसे ही अभी पढ़िए, ठीक है। और 11th की पढ़ाई बिल्कुल स्टार्ट कर दीजिए। अब ये मत सोचिए कि भाई कब क्या होगा, ठीक है, क्योंकि अब आपको कोई ये कहने वाला नहीं है भाई, ऐसा ही माहौल चल रहा है, अब कोविड है, अब आपको अपना खुद देखना पड़ेगा, ठीक है। तो आप बुक्स हैं वो एनसीईआरटी की ले लीजिए। नेक्स्ट डाउट आता है कि भाई हम गवर्नमेंट स्कूल में जाएं या प्राइवेट स्कूल में जाएं। तो देखो यार, आपने मुझसे ये क्वेश्चन पूछ लिया, चलो कोई नहीं, लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। यहाँ पर दोनों ही स्कूल हैं वो उनकी अपनी अलग एडवांटेज हैं, अलग अलग डिसएडवांटेज है, ठीक है। दोनों ही अच्छे होते हैं। मैं ये नहीं कहता कि गवर्नमेंट स्कूल बेकार हैं प्राइवेट अच्छे हैं, या प्राइवेट बेकार हैं गवर्नमेंट अच्छे हैं, दोनों के अपने अपने महत्व है। तो यार देखो, अगर भाई आपको यहाँ पर पैसे वगैरह भी ठीक हैं और पढ़ने में भी आप सही सही हो तो आप जा सकते हो प्राइवेट में, वरना अगर आपके घर की कंडीशन थोड़ी सही नहीं है तो आप गवर्नमेंट स्कूल में भी जाकर अच्छा यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट में पढ़ाई नहीं होती, ये आपके ऊपर डिपेंड है। आप अपनी फैमिली की तरफ देखिए कि भाई वो आपको यहाँ पर अफोर्ड कर सकती है गवर्नमेंट में पढ़ाना, सॉरी प्राइवेट में पढ़ाना, तो आप बिल्कुल जा सकते हो, वरना आप गवर्नमेंट स्कूल भी चूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर मैंने ऐसे ऐसे स्टूडेंट देखे हैं जो प्राइवेट में पढ़ के भी गलियों में घूम रहे हैं और गवर्नमेंट वाले भाई यूपीएससी कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि वो स्कूल बेकार है वो यहाँ पर अच्छा है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि भाई आप पढ़ने में कैसे हैं, आपका डेडिकेशन कैसा है, ठीक है। अगर आप डेडिकेटेड होंगे तो आप प्राइवेट से भी अच्छा गवर्नमेंट में कर सकते हैं, ठीक है। और डेडिकेशन नहीं होगा, बस आपको टाइम पास करना है, तो फिर भाई आप 50 लाख फीस वाले स्कूल में चले जाएंगे, वहाँ भी कुछ नहीं हो पाएगा, ठीक है। कोई आपको नहीं पढ़ा सकता, आपको खुद अपना यहाँ पर सेल्फ अवेयरनेस देखनी है कि आप सेल्फ अवेयर हैं या नहीं कि भाई मुझे पढ़ना है, ठीक है। आपके अंदर से आना चाहिए, स्कूल वगैरह कुछ नहीं करते। हाँ, स्कूल एक आपको डायरेक्शन दिखाते हैं, जिसमें मैं मानता हूँ कि भाई प्राइवेट वाले थोड़ा अच्छे से यहाँ पर आपको हैंडल करते हैं, गवर्नमेंट में इतना ध्यान नहीं दिया जाता, लेकिन पढ़ाई दोनों में ही सही है, ठीक है। तो आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं, गवर्नमेंट भी प्राइवेट भी। एक भाई ने पूछा था तो मैंने बता दिया, ठीक है। अब यहाँ पर मान लीजिए आपने एडमिशन वगैरह ले लिया, अब बात करते हैं आप 11th class है वो स्टार्ट करेंगे तो उसमें आपको कौन-कौन सी ऐसी बातें हैं जो ध्यान रखनी है, ठीक है। तो यार सबसे पहले तो एक बात आपको ये ध्यान रखनी है कि 10th और 9th यानी कि नीचे तक आप जो भी पढ़ के आए हो उससे क्लास 11th 12th है वो बिल्कुल अलग है। यहाँ पर आपको एक नए सिरे से पढ़ाई स्टार्ट करनी है, ठीक है। ये उनसे अलग लेवल है, ठीक है।
उनको सेकेंडरी बोला जाता है, इनको सीनियर सेकेंडरी बोला जाता है, क्योंकि ये एक अलग लेवल की क्लासेज हैं। इनमें यहाँ पर आपको ध्यान देना पड़ेगा चीज़ों को समझने में और प्रैक्टिस के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपको स्टार्टिंग से ही पढ़ना स्टार्ट करना पड़ेगा। ये नहीं है कि भाई टेंथ ट्वेल्थ की सॉरी टेंथ नाइन्थ की तरह पढ़ लेंगे आराम से, कोई नहीं नोट्स बना लेंगे। यहाँ पर कोई तुम्हें नोट्स वगैरह की नहीं कहेगा, ठीक है। प्राइवेट में तो बोलते हैं, गवर्नमेंट में कोई नहीं बोलता, और ज़्यादातर प्राइवेट स्कूल में भी नहीं बोलते टीचर, क्योंकि अब आप बड़े हो चुके हैं, अब आपको खुद का यहाँ पर देखना पड़ेगा कि हाँ भाई मुझे पढ़ना है या नहीं पढ़ना, ठीक है। साथ ही साथ कुछ ऐसी यहाँ पर और भी बातें हैं, जैसे कि आपको ये भी नहीं होना है कि भाई आप कभी स्ट्रेस्ड ही हो जाओ, कभी डिप्रेशन में ही चले जाओ कि यार अब इलेवेंथ में चले गए भाई कितना सिलेबस होगा, तो ऐसा भी कुछ नहीं है, ठीक है। इतनी भी हार्ड नहीं है, मैं मानता हूँ कि हार्ड हैं इलेवेंथ ट्वेल्थ टेंथ से, लेकिन इतनी भी हार्ड नहीं है कि भाई आप यहाँ पर डिप्रेशन में ही चले जाओ। आराम से अगर आप अपना रोज़ का काम रोज़ करेंगे तो यहाँ पर बहुत अच्छा आप परफॉर्मेंस कर सकते हैं, बिल्कुल टॉपर बन सकते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ और भी कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, वो ये है कि भाई आपने देखा भी होगा कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो भाई टेंथ कर लिया, अब इलेवेंथ में गए, अब भाई हम बड़े हो गए, अब दादागिरी वगैरह, तो यार ऐसा मत करना, ठीक है। भाई आपका एम होना चाहिए पढ़ाई करना, ठीक है। कोई आपको स्कूल में गुंडे बनने के लिए नहीं भेजता, आपके माँ बाप, आपके पेरेंट्स आपको भेजते हैं कि भाई आप पढ़ लिख के कुछ अच्छे यहाँ पर इंसान बनो, तो आपको ऐसा नहीं करना है। बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जो भाई टेंथ तक तो बहुत अच्छा पढ़ रहे थे, लेकिन जैसे इलेवेंथ में गए उनके यहाँ पर संगत बिगड़ी और फिर वो भी बिगड़ गए, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो मैं आपको ये जे भाई बता रहा हूँ, ठीक है। आपका बड़ा भाई आप मुझे समझ सकते हो, इनके ऊपर आपको ध्यान देना है और बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है। साथ ही साथ मोटिवेशन की बात कर रहे थे, तो यार मोटिवेशन आपके अंदर पता है क्या होना चाहिए। आप टेंथ में प्रमोट हो गए, अब आपको आगे लोग कहेंगे कि भाई ये तो प्रमोशन करके आए हैं, तो आपको उनके ही मुंह पे तमाचा मारना है क्लास इलेवेंथ के रिजल्ट दिखाकर कि देख ये देख फर्स्ट आया हूँ, ठीक है। और वहाँ प्रमोशन मिला था तो मिल गया, लेकिन यहाँ पर खुद की मेहनत से फर्स्ट आया हूँ। ट्वेल्थ में भी ऐसा ही करना है, ठीक है। तो भाई यही मोटिवेशन है कि भाई हमें टेंथ में प्रमोट कर दिया, लेकिन इलेवेंथ में भाई हम ऐसा फोड़ेंगे कि भाई अब हम अच्छे से पढ़ेंगे और ये प्रमोशन वाला दाग है ये अपने ऊपर से हटा देंगे। इतनी मेहनत करेंगे कि भाई बस पूछो मत, ठीक है। और इसके अलावा भाई कुछ नहीं है, अपना अच्छे से पढ़ते रहो, अपना काम है वो टाइम टू टाइम करते रहो। इसके अलावा ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो आपको टेंथ से अलग मिलेगी इलेवेंथ में, ठीक है। बस आपको अपना काम टाइम टू टाइम करना है। टेंथ में तो फिर भी आपको टाइम मिल जाता था, लेकिन अब आपको ये टाइम नहीं मिलेगा। इलेवेंथ का सिलेबस है, ट्वेल्थ का सिलेबस है, वो वैसे ही बहुत बड़ा है। सो गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।